Dear students, this is class 7th and your subject is computer, chapter number 5, named computer virus. I have already told you all the introduction related to computer virus. Computer virus, what does it mean? Computer virus actually, good people, in order to do a program, which means that the computer's hard disk can be done, and the file can be done. In order to do this, there are people who have been able to do this program, which can be done in the hard disk, and the hard disk can be done, and the storage data can be done. Computer virus is what is computer program. कंप्यूटर प्रोग्राम के पर बाता है इस तरह से कहा जाये अटिवायरस की एक software है क्योंकि यह प्रोग्राम लुगत आक कंप्यूटर को नुक्सान पहुचाने का काรद बनता है कारण बनता है वाइरस का है, आपको एक बाद और बता दे जाए कि वे सारे प्रोग्राम जो कम्प्यूटर को हर्प पहुंचाते हैं वे वाइरस नहीं होते है यह इस्पेशली गलत मेंटालिटी के लोग गलत मानसिक्ता की उद्यस से कुछ ऐसे सब्वेर डेपलप करते हैं जिससे की डेटा की चोरी की जाए, डेटा को है किया जाए तो यह कुछ ऐसे प्रोग्राम होते हैं, मुझे रहे यह कम्प्यूटर वाइरस करते हैं जो कास बनते हैं कम्प्यूटर को खार्प नहीं कर सकता जो कम्प्यूटर सिस्टम काना डेपलंपर सेवाइरस अ इस में जो कोई वाइरस पना नीजी वाइरस डेपलप महीं कर सुपना गर सिस्टना देर मीरीĩ न कहींआ सर्प नमक्टर वाइरस देविए फिर दिखरेंगें दिफ्रेंट सब्सक्राइब तो कंप्यूटर वायरवस होते हैं ने फिल भीन टे होते हैं और फिल फिल परिदा से परार से परिदासित भी किया जाता रहा है और next point है, the most common and useful means to contact computer system from the virus is to use an anti-virus software program. आप अपने computer को virus से बचाने के लिए, जो सबसी important means है, जो सबसी important तरीका है कि आप अपने computer को virus से शुरक्षित रख सकें, इसके लिए आप अपने computer में anti-virus program का use करना होगा. Students, दूसरे विडियो में हम computer virus related और भी बहुत सारी चीज़े बताएंगे, तब तक के लिए धन्क बाद, तैट साथ thank you students.